हेलो आज हम बात करेंगे सेल्जा टीचर के बारे में कि आखिर में सेल्जा टीचर जो की बहुत ही फेमस हेल्थ मिनिस्टर की केरला की उनको जो अभी सेल्जा टीचर को तो मैं हुराज कमल चलिए स्टार्ट करते हैं तो इंडियन एक आर्टिकल चपता है कि वाय देर इस नो स्पेस फॉर सेल्जा टीचर इन न्यू केरला कैबिनेट की जब केरला की नई कैबिनेट बनती है तो आखिर में सेल्जा टीचर जो इतने अच्छा प्रोफॉर्मेंस देती है करना वायरस पैंडेमिक में तो आखिर में उनको न्यू कैबिनेट में जगह क्यों नहीं दी जाती है फिर से इंडियन एक्स्ट्रेस ने दूसरा आर्टिकल चापता है कि आखिर में जो को सेल्जा टीचर को आखिर में एक भी सीट कोई भी पोर्टफोलियो मान लिजा की हेल्थ मिनिस्ट्री नहीं दिया गया तो कोई दूसरा देना चाहिए क्योंकि विजन ने 21 मेंबर का कैबिनेट किया 21 लोग इससे कैबिनेट में सामिल है तो इस किस लोग में से कोई भी मिनिस्ट्री सेल्जा टीचर को नहीं दिया गया तो यह काफी कोशन सावरे लोग के मन में था और यह काफी नेशन वाइड इसे लोग सर्च कर रहा है फिर इसे दवायर ने भी यहीं लिखा है कि आखिर में जो एक रॉक स्टार की भूम का निवा चुकी ती कि किसी भी हेल्थ मिनिस्टर के कोई भी फेमस नहीं थे यहां थे कि सेंट्रल पॉर्टफोलियो में भी जो हेल्थ मिनिस्टर रहा वहां पर लेफ्ट गॉर्मेंट बना उसके लिडर से उसके चीफ मिनिस्टर बने तो देखिए जब फर्स जो कामन्ट है था shoots और उन्हें नितरितных में को विड 19 हुआ यह फिर से चो भी नीपावाइरस चो तूथासंवड यटीज मे न आया था उसक्ड उन्होंReally arrangements की काफी मदद की इसी कान वोग जो मैगजीन होता है वो उनको अपने कवर पेज पे जगा भी दिया तो देखें मैं बताता हूं कि जब सीपी आइम गौर्मेंट जो अपना पूरा कैबिनेट जो फाइनलाइज की तो उसमें यह सामने आया कि फिनराई वीजन एक सर्प्राइ यानि लोग को अशर चकित कर देते हैं कि वो अपने कैबिनेट में केकेस अलजा को जगा देते ही नहीं हाला कि अभी जो इलेक्शन्स हुआ था उसमें केकेस अलजा मतमनूर एसेंबली से चुनाव लड़ी थी और इसमें वो हिस्टॉरिक सिक्स्टी थाउजन वोड से के इन सब के बावजूद भी उनको पूरी तरीका से लेकिन वो अपने समय अपने काल में प्रिक्तम जमीनी अस्तर पर गाओं की गाओं पंचैट तो पंचैट हर सहर में उन्होंने बहुत ही बड़ी आ काम किया लोग खुष था उनके उनको वो कितना वोटों से जीती ये भी आप अंदाजा लगा सकते हैं साथ है रिपोर्टों से एक विदान सबागों जितना बहुत बड़ी बात होती है तो एक समय तो केके सैलजा का जो एक तेका से हाई ताउन का पॉपलार्टी था वो एक समय इतना पिनराई विजन को भी पार कर गया था यानि लोग का रह स्वेंटी के रहे हैं कि आखिर में जो पिनराई विजन है की से क्या बनाते हैं और वो कैसा परफॉर्मेंस करता है तो हलाकि मैं बदा दो पार्टी नहीं कहें कि और दूसरा था नहीं दिया नो सेकेंट टरम और एनी मिनिस्टर के वाल सेलजा जी के लिए ही नहीं बलकि व चैप्टेन थे पिनराई वीजन वो तो शीफ मिनिस्टर बन गया लेकिन उनके जो भी पॉटफोलियों में मिनिस्टर्स थे उन सब को वो अधिकतर को तो उन्होंने टिकट ही नहीं दिया और टिकट जिसको दिया वो जीते लेकिन उनको मिनिस्टर नहीं बनाई ये पार्टी तो हलाकि मैं बता दू कि इसमें एक केटी जलील भी एक मिनिस्टर ते जो जिसको लिफ्ट सपोर्ट कर रहा था हला कि इंडिपेंडेंट थे तो केटी जलील पर आरोप लगा था कि यह एकदम खपला किये थे अपने मिनिस्ट्री में और पूरी तरिका से परिवारवाद को इन्होंने बढावा दिया गया तो हलाकि मैं बता दू कि पूरे केरला में सुप्रिमेसी अगर किसी की चल रही है अभी वहां के गौशन को डिक्टेट भी कर रहे हैं कि उनके जो भी डिसीजन पर कोई कोशन रेस नहीं कर रहा है अगर कोशन प्येस कर रहा है तो उसे साइड लाइन कर दिया जा रहा है एक हार्ड एक हार्ड कोर सेंटरल लेडर सी बीजेपी की तरह है फिर से मैं बता दो कि कुछ कुछ पार्टी का सिंप्टाइजर है सेक्षन है वो पहले पहले वो बोलता था कि अगर आप अगर आप जो पहले के जो स्ट्रॉंग होल्ड लोग है जो कि बहुत जादा कई बार से जीत कर आ रहा था अगर उनको आप नहीं दीजेगा टिकट तो पार्टी को नुकसान हो सकता है लेकिन रिजल्ट क्या हुआ हुए यह आप सब जानते हैं कि LDF पिंडाई विजन के त्रित्व में 99 स सिट्स लाता है 140 सिट्स में तो विजन का स्ट्रीजी कामयाब होता है कि वह पुराने लोगों को टिकट नहीं देते हैं बलकि न्यूकमर्स को टिकट देते हैं और देखिए और CPIM एक और तर्क देता है कि पार्टी जो है और पॉलिसी जो है वह इंडिवेजूल से उपर उ मेनिस्टर के अचीवमेंट को कोई specific way से नहीं देखते हैं तो वह बोलते हैं कि हम होल पूरी तरिके से पार्टी के परफॉमेंस को देखते हैं तो हाला कि अब मैं बता दो कि CPIM है वो पूरी तरिकर से बोल रहे हैं कि जो कि हमारा हमारे पार्टी में किसी भी इंडिवीजुल का पद उतना उचा नहीं है पार्टी में पॉलिसी कहीं सबसे ज़्यादा उचा है और हम बिल्कुल नहीं मानते हैं कि आखिर में किसी भी क्या था इसके बावजूद भी CPIM गॉर्मेंट उनको क्रेडिट नहीं दे रही है फिर मैं बता दो कि आखिर में चैलेंज क्या है विजन जी के सामने यहीं चैलेंज है कि वो दूसरी बार फिट से तो गॉर्मेंट बना लिये हैं और दूसरी बार फिट से पैंडेमिक को कै कैसे पैंडेमिक से कैसे लड़ते हैं अपने स्टेट को और स्पिस्फिकली वो अपने हेल्थ डिपार्टमेंट को कैसे कंट्रोल करते हैं जो भी उनका हेल्थ मिनिस्टर होगा वो कैसा काम करता है और सीविल सोसाइटी होती है वो कैसा सोचती है जो कि पोस्ट सैलजा हेल् साहब जो सोच रहे हैं वो अहीं सोच रहे हैं और उनका मानना है कि वो अपनी मिनिस्ट्री में एकदम न्यूख को लाना चाहते है को लाना चाहते हैं मुझत भी सब सब का रहे हैं कि आकिरम गुन को कैसे कर पाते हैं के सिचुएशन में तो इस the new webinar की लीडर है वीना जॉर्ज उनको निया किरला का हिल्थ मिनिस्टर पॉइंट किया गया अभी तक राजपाल के पास यह लिस्ट गया वहां से अप्रूब होगा फिर वीना जॉर्जी बन जाएंगी तो मैं आपको यह वीडियो कैसा लगा आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमें अप्शन बॉक्स में सेयर कीजिए यह सेयर किया है वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं सोर्थ हैं